विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने अपने ब्रिटिश समकक्ष एलिजाबेथ ट्रस के साथ द्विपक्षीय वार्ता कर रोडमैप 2030 पर प्रगति की समीक्षा की। दोनों मंत्रियों ने कोरोना महामारी के बावजूद रोडमैप 2030 के क्रियान्वयन पर हुई प्रगति की सराहना की। इसके अलावा दोनों नेताओं के बीच व्यापार एवं निवेश, लोगों के बीच संपर्क, स्वास्थ्य साझेदारी, जलवायु परिवर्तन, विज्ञान एवं नवाचार और रक्षा एवं सुरक्षा जैसे प्रमुख क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर विस्तृत चर्चा हुई। दोनों मंत्रियों ने मुक्त व्यापार समझौते पर जल्द ही वार्ता शुरू करने पर जोर दिया। साथ ही दोनों विदेश मंत्रियों ने India UK strategic futures forum track और एक नए 1.5 डायलॉग मैकेनिज्म को गठित करने पर सहमति जताई। इसके अलावा दोनों नेताओं ने अफगानिस्तान, हिंद प्रशांत क्षेत्र सहित साझा हितों के कई क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की। देश में कोरोना के खिलाफ टीकाकरण अभियान तेज गति से जारी है। देश में अब तक 101 करोड़ 20 लाख से अधिक टीकों की खुराक दी जा चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार टीकाकरण अभियान के 280वें दिन कल शाम सात बजे बासठ लाख से अधिक लोगों का टीकाकरण किया गया। उत्तराखंड में बीते दिनों बारिश के कारण आई आपदा में मरने वालों का आंकड़ा सड़सठ पहुँच गया है। घायलों की संख्या 24 हो गई है। वहीं दो लोग अब भी लापता हैं। राज्य में प्राकृतिक आपदा को देखते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अपने एक माह का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देने की घोषणा की है। इसके साथ ही उत्तराखंड के भारतीय प्रशासनिक सेवा के सभी अधिकारी अपने एक दिन का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देंगे। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शुक्रवार देर शाम तक मुख्यमंत्री आवास में सभी जिलाधिकारियों एवं आयुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आपदा राहत कार्यों, कोविड 19 वैक्सीनेशन, डेंगू एवं मलेरिया से बचाव आदि के संबंध में की जा रही व्यवस्थाओं की गहनता से समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिए कि आपदा राहत कार्यों में तेजी लाई जाए, बंद सड़कों को खोलने के लिए आवश्यक उपकरणों एवं मानव संसाधन की व्यवस्था कर युद्ध स्तर पर दिन रात कार्य किया जाए। मुख्यमंत्री ने जिलाधिकारियों को यह भी निर्देश दिए कि क्षतिग्रस्त भवनों, पुश्तों एवं खेतों को हुए नुकसान का अलग से आंकलन कर शीघ्र विवरण शासन को उपलब्ध कराया जाए, ताकि आपदा मानकों में इसके लिए अतिरिक्त धनराशि की व्यवस्था के प्रयास किए जा सके।
सरकार ने पीएम मित्र योजना के तहत 4,445 करोड़ रुपए की कुल लागत वाले सात वृहद कपड़ा पार्क स्थापित करने के लिए अधिसूचना जारी की है। यह अधिसूचना मंत्रालय की वेबसाइट पर उपलब्ध है। योजना का उद्देश्य आत्मनिर्भर भारत के निर्माण और भारत को वैश्विक वस्त्र मानचित्र पर मजबूती से स्थापित करने के दृष्टिकोण को साकार करना है। इसके, इससे एक ही साथ, एक ही स्थान पर एकीकृत टेक्सटाइल मूल्य श्रृंखला उद्योग की लॉजिस्टिक लागत को भी कम करेगी। प्रति पार्क एक लाख प्रत्यक्ष और दो लाख अप्रत्यक्ष रोजगार पैदा होने की उम्मीद है। पीएम मित्र प्रधानमंत्री के 5F विजन से प्रेरित है। इस 5F फॉर्मूले में farm to fibre to factory to fashion to foreign शामिल हैं। ये एकीकृत विजन अर्थव्यवस्था में टेक्सटाइल क्षेत्र के विकास को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। इन सात पीएम मित्र पार्कों को विभिन्न इच्छुक राज्यों में स्थित ग्रीनफील्ड, ब्राउनफील्ड स्थलों पर स्थापित किया जाएगा। यूरोपीय संघ के नेताओं ने ब्रसेल्स में आयोजित 107वें शिखर सम्मेलन में प्रवासियों की समस्या पर चर्चा की। बैठक में लिथुआनिया के राष्ट्रपति ने यूरोपीय संघ से प्रवासियों की समस्या का जल्द समाधान निकालने की अपील की। वहीं बेल्जियम के प्रधानमंत्री ने कहा कि सभी देश प्रवासी संकट से निपटने के लिए एकजुट हों। गौरतलब है कि मध्य पूर्व और अफ्रीका से रोजाना सैकड़ों की तादाद में लोग मानवाधिकार हनन की घटना के कारण पलायन कर रहे हैं। दुनिया के कुछ देशों में कोरोना के नए वेरिएंट पाए जाने से फिर महामारी के लौटने का खतरा मंडराने लगा है। ब्रिटेन में भी कोरोना संक्रमितों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। ब्रिटेन में कोरोना संक्रमण के कुल मामलों की संख्या छियासी लाख नवासी हजार से अधिक है। वहीं देश में कोरोना के कारण मरने वालों का आंकड़ा एक लाख उनतालीस हजार से अधिक है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने देश में फिलहाल लॉकडाउन की संभावना से इंकार किया है। इसके साथ ही उन्होंने देशवासियों से मास्क पहनने, सामाजिक दूरी का पालन करने और अपने हाथों को सैनिटाइज करने जैसे कोविड नियमों का पालन करने की अपील की है। इंग्लैंड और भारत के बीच टेस्ट सीरीज का पांचवां और आखिरी टेस्ट मैच अगले साल जुलाई में खेला जाएगा। भारतीय टीम ने इस साल अगस्त सितंबर में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेली थी। पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज में भारत दो एक से आगे था। सीरीज के आखिरी मैच से पहले भारतीय दल में कोविड संक्रमण के मामले सामने आने के बाद इस मैच को स्थगित कर दिया गया था। यह मैच अगले साल एक जुलाई को एजबेस्टन में खेला जाएगा। टीम इंडिया के मुख्य coach Ravi Shastri, fielding coach R Sridhar, गेंदबाजी कोच भरत अरुण और फिजियो नितिन पटेल और सहायक physio Yogesh Parmar corona positive पाए गए थे।